सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हम प्रश्नावली एक दशमलव तीन के लास्ट वीडियो के साथ आ चुके हैं और इस वीडियो में हम ग्यारह नंबर से पंद्रह नंबर तक के प्रश्नों को हल करने वाले हैं और ये काफ़ी अच्छा रहेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं ग्यारह नंबर पर क्वेश्चन की। तो क्या लग रहा है, कैसा होगा ये क्वेश्चन, कैसे होगा ये क्वेश्चन? क्वेश्चन में दिया क्या गया है वो लिखते हैं। पहले तो देखिए जो फलन दिया गया है वहाँ पे एक्स आर, देखिए आर रिलेटेड टू आर दिया गया है, यानी वास्तविक संख्या का वास्तविक संख्या के साथ समुच्चय दिया गया है। और समुच्चय जो एफ एक्स है वो कुछ इस प्रकार से दिया गया है कि आपके पास है थ्री एक्स माइनस वन, यदि एक्स जो है वो ग्रेटर देन थ्री ना हो, यानी तीन से बड़ा हो, तो आप इसका प्रयोग करेंगे। और एक्स स्क्वायर माइनस टू है और इसमें दिया गया है यदि जो आपके x की वैल्यू है वो माइनस टू से बड़ी या बराबर हो और तीन से छोटी या बराबर हो। और थर्ड वाला जो है वो two x plus three use करेंगे यदि x की वैल्यू क्या है माइनस टू से छोटी हो। तो ये जो चीज़ें दी गई हैं इसके साथ ही हमें वैल्यू निकालने की कहा गया है। और किस चीज़ के वैल्यू, इन सभी के मान। तो चलिए बारी बारी से हर एक वैल्यू निकालते हैं। आ, क्या करेंगे, पहले वाला तो यहाँ पे F2 निकालने वाले हैं, तो इस इसका आंसर कैसे किया जाएगा। देखिए आपको बस ये ध्यान देना है कि अगर मान दो दिया गया है तो कौन सा फलन यूज़ करना होगा, ये सबसे महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अगर x की वैल्यू माइनस टू से छोटी है तब ये वाला यूज़ करना है, तीन से बड़ी है तो you use करना है, माइनस दो और तीन के बीच में है तो इसे यूज़ करना है, यानी हमें ये वाला यूज़ करना है। सो हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, ये क्या है, इसकी वैल्यू निकाल ली है, तो इसको एक बार लिख लें क्या, यही वाला लिख लेते हैं। एफ एक्स बराबर x square minus two use करेंगे यदि एक्स की वैल्यू जो है वो माइनस दो और तीन के बीच में हो। इस वजह से हमारा एफ टू जो हो जाएगा वो हो जाएगा दो की घाते दो माइनस दो। बात समझ में आ रही है? अगर x की वैल्यू कितनी है, इन दोनों के बीच में आती है, तो हमको ये फलन यूज़ करना है, इन दोनों को नहीं यूज़ करना है। और हमें क्या उत्तर मिल जाएगा, दो की घाते दो बराबर चार माइनस दो बराबर दो हो जाएगा। ये हो गया इसका आंसर, वो मेरे समझ में आ गया होगा। दूसरा वाला देख लें, F four. So F four को कैसे करेंगे, यहाँ पे सेकंड वाला देखते हैं, एफ फोर। अब एफ फोर निकालने के लिए हमें क्या देखना होगा कि तीन से, देखिए जो चार दिया गया है, एक्स की वैल्यू जो चार दी गई है वो किससे बड़ी है, तीन से अधिक है। तीन से बड़ा होने पर ये लिया जाता है। सो यहाँ पे पहले लिखेंगे चूँकि एफ एक्स बराबर लिया जाएगा थ्री एक्स माइनस वन, और यदि अपना एक्स जो है वो ग्रेटर देन थ्री हो, इसलिए हमारे पास एफ फोर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी तीन गुणे चार माइनस एक, तीन चौके बारह माइनस एक बराबर ग्यारह हो जाएगी। हो गया जी, सही है, सब कुछ समझ में आ रहा है आपको, सब कुछ सही चल रहा है। एफ माइनस वन की बारी आ जाती है। So F minus one, F minus one यही है, ठीक है। माइनस वन ये कहाँ पे एग्जिस्ट करेगा, तो देखो भैया जो माइनस वन होता है वो माइनस दो और तीन के बीच में आता है, वो माइनस दो से छोटा नहीं होता है, माइनस दो से बड़ी गिनती होती है, तो माइनस दो और तीन के बीच में एग्जिस्ट करता है, तो आपको ये वाला यूज़ करना होगा। सो यहाँ पे एफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, यदि अपना माइनस टू से बड़ा एक्स हो और तीन से छोटा हो, तो माइनस दो से बाद माइनस एक, फिर जीरो, फिर एक दो तीन ये आता है, तो माइनस दो से और तीन के बीच में आता है माइनस एक, इस वजह से इसको यूज़ किया जा रहा है। सो यहाँ पे चूँकि और इसलिए वैसे ही लिखा जाएगा, फ़िलहाल मैं डायरेक्ट इसे काम कर रहा हूँ भैया। तो यहाँ पे माइनस एक की घाते दो हो जाएगी, माइनस दो दिखाई दे रहा है, और माइनस एक की घाते दो बराबर प्लस एक होता है, और एक में से दो घटाने पर माइनस एक मिल जाएगा, तो ये आंसर हो जाएगा। इसका फोर्थ वाला पार्ट एफ माइनस थ्री दिया गया है। ओके, तो फोर्थ वाला पार्ट में दिया गया है एफ माइनस थ्री, इसकी वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो माइनस तीन क्या होता है, आपको पता होना चाहिए कि जो माइनस तीन होता है वो माइनस दो से छोटी वाली गिनती होती है, माइनस दो से छोटी गिनती है, तो माइनस दो एक्स जो है माइनस दो से छोटा यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो हमको इसको यूज़ करना है। आपको बात को समझना होगा कि माइनस तीन माइनस दो से छोटा होता है कि नहीं छोटा होता है, और ये अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आपको थोड़ा समय देना चाहिए। देखो इन सवालों को अगर आपको समझ में नहीं आता इस चीज़ को, तो काफ़ी देर तक इन्हें घूर कर देखना चाहिए, घूरते रहो घूरते रहो घूरते रहो, तब तक घूरो जब तक इसका पेट ना ख़राब हो जाए।
मतलब मजाक समझो बात को, देखते रहो, बातों को समझते रहो, हर एक स्टेप को समझो। तुरंत समझ में आएगा ज़रूरी नहीं है, लेकिन कुछ समय से देखने के बाद समझ में आ जाएगा। ओके, तो हमको ये वाला स्टेप लेना है टू एक्स प्लस थ्री वाला। सो यहाँ पे एफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस थ्री हो जाएगा। यदि क्या होता है कि x की वैल्यू लेस देन माइनस टू होती है, माइनस दो से अगर छोटी है तो ये यूज़ किया जाता है। सो यहाँ पे f माइनस थ्री बराबर क्या हो जाएगा, दो गुणते माइनस तीन हो जाएगा और प्लस तीन दिखाई दे रहा है, तीन दो नहीं है छः हो जाएगा, माइनस छः प्लस तीन हो जाएगा, छः में से तीन घट जाएगा, माइनस तीन बच जाएगा अकेले, और बस यही रह जाएगा आंसर के रूप में। तो भैया ये हो गया और हो गया ख़त्म भाई, ये क्वेश्चन समाप्त हो गया और आंसर सभी के सभी आ रहे हैं और उम्मीद तो यही है। आगे वाले क्वेश्चन देखे जाए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखा जाए, बारह नंबर क्वेश्चन को देखा जाता है। तो बारह नंबर क्वेश्चन में क्या दिखाया गया है, यहाँ पे एक सिद्ध करने वाली चीज़ दी गई है। तो चलो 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 करते हैं, करते हैं हम इस सवाल को जहाँ पे दिया गया है बारह नंबर में एफ एक्स बराबर दो एक्स अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो सिद्ध करना है कि एफ साइन एक्स बटे दो बराबर होता है साइन एक्स, ये सिद्ध करना है। तो हमको लिखना चाहिए था यहाँ पे दिया है और यहाँ पे लिखना चाहिए था सिद्ध करना है, और उसके बाद लिखना चाहिए था एल एच एस से और F sine x by two बराबर लिखना क्या चाहिए, एफ एक्स बराबर इतना तो इसके बराबर लिखना चाहिए टू साइन एक्स बटे दो और under root one minus sine square x बटे दो। ओके ओके समझाते हैं सभी चीज़ों को। जहाँ पे एक्स दिखाई दे रहा है तो वहाँ पे हमने साइन एक्स बटे दो रख दिया है और इस दो को साथ में साइन एक्स बटे दो को उतारेंगे, अंडर रूट भी लगाएंगे, one minus one minus sine square theta, ये पूरा थीटा है। One minus sine square theta बराबर होता है कॉस स्क्वायर थीटा, थीटा की जगह यही एक्स बाई टू। ठीक है भैया, ठीक है, चलो लिख लेते हैं। चूँकि one minus sine square theta बराबर होता है कॉस स्क्वायर थीटा, इस वजह से सर यूज़ किया। ओके भैया, आगे देखते हैं साइन एक्स बटे दो इंटू इसका जब वर्गमूल निकालेंगे तो स्क्वायर अंडर रूट हट जाएगा और कॉस एक्स बटे दो हो जाएगा और इसके बराबर होगा भैया क्या, Sine two into x by two. ये क्यों होगा? Two sine x cos x बराबर होता है साइन टू एक्स। होता ये है कि साइन, देखो टू साइन एक्स और कॉस एक्स बराबर होता है साइन टू एक्स। ये क्या होता है भैया? फार्मूला होता है। थीटा भी लिख सकते हैं यहाँ पे, दो से दो कट जाएगा और साइन एक्स मिल जाएगा, जो कि R H S sorry L H S नहीं यार, आर एच एस होगा, आर एच एस के बराबर हो जाएगा। R H S L H S बराबर तो हमने शुरू ही किया था, तो ये आर एच एस के बराबर हो जाएगा। गंदा लिखा है हमने और ये प्रूव हो चुका है। अब अगली सवाल हम देखते हैं। ओह दुनिया जलती, यहाँ पे सवाल ख़त्म हो गई है। और अब अगली सवाल देखते हैं, तेरह नंबर क्या कहती है। इस सवाल में हमसे दिया, मतलब हमको दिया गया है, हमसे नहीं हमको दिया गया है कि यदि n प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय है, वास्तविक मान फलन n रिलेटेड टू n को एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन द्वारा परिभाषित है, तो इस परिभाषा का प्रयोग करते हुए नीचे वाली सारणी भरनी है। तेरे की देखो भैया, सवाल नंबर तेरह है, जरूरी चीज़ दी गई है, एन बराबर सभी प्राकृतिक तिक होना चाहिए ना, संख्याओं का समुच्चय, समुच्चय ये हो गया। और भैया यहाँ पे दिया गया है जो फलन है वो क्या है, n रिलेटेड टू एन है, और जो एफ एक्स है वो क्या है, टू एक्स प्लस वन है, और नीचे सारणी दी गई है, और हमें क्या करना है, इसे भरना है। तो हम इसी सारणी को पहले बनाएंगे। कौन है वो, कौन है वो, कहाँ से आया, चारों दिशाओं में पिल्लू सब छाया, उसकी भुजाएं लगती क, पता नहीं क्या लगती हैं, आ, क्या खीरा ककड़ी कहते हैं, नहीं, आ, उसकी भुजाएं लगती पता नहीं क्या कहे तो। खैर पहले यहाँ पे एक्स लिख लेते हैं, यहाँ इतना बड़े हो गया और एक से लेकर सात तक भरना है। दो तीन चार पाँच छः सात, लिखने की जगह नहीं बची है आज, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं क्योंकि मेरे पास है पेंसिल। सो यहाँ पे सात रख दिया। सो एफ वन निकालेंगे यहाँ से, two into one plus one करेंगे और ये हमें तीन मिल जाएगा, तीन मिल जाएगा। ओह ओह। तो सवाल में देखो भैया क्या हो रहा है कि कुछ नहीं कर रहे हैं। एफ एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन दिया, जहाँ पे एक्स दिया है वहीं पे दो ही धर देंगे बस। तो एफ टू निकालेंगे, दो गुणते दो प्लस वन हो जाएंगे, चार प्लस वन बराबर पाँच हो जाएंगे। एफ थ्री निकालेंगे, दो गुणते थ्री प्लस वन हो जाएंगे, सिक्स प्लस वन बराबर हो जाएंगे सेवन। एफ फोर निकालेंगे और दो गुणते फोर प्लस वन करेंगे, आठ प्लस वन बराबर नौ होगा। एफ फाइव भी निकालेंगे, ओह कितना आसान है, बड़े मौज से हम लिखते जा रहे हैं। इसमें तेरह आने वाला है और कोई दिक्कत भी नहीं है। और मैं मजाक कर रहा हूँ शायद, लेकिन एफ सेवन लास्ट वाले क्वेश्चन पे पहुँच गए हैं। सात दुनैया चौदह प्लस वन बराबर पंद्रह हो गया है। बस ख़त्म हो गया भैया, और मुझे नहीं लगता कि इसमें कुछ और भरना चाहिए। प्यारे बच्चों की तरह ये ख़त्म हो गया, बढ़िया। ओके ओके बच्चों, चलो चौदह नंबर सवाल पे चलते हैं। दुनिया गणित का है मेला, खेला सॉरी खेला। चौदह नंबर पे दिल अकेला, कैसे पहुंचेंगे आगे, वैसे मौज करते हैं। चलो चौदह चौदह नंबर सवाल देखते हैं। प्रत्येक का प्रांत ज्ञात करना है। देखो भैया मजाक वाले सवाल है, तो चलो मजाक में कर देते हैं इसे हल। तो यहाँ पे लिखते हैं पहले, स्पष्ट है कि फलन सॉरी फलन एफ एक्स परिभाषित होगा, परिभाषित परिभाषित होगा यदि जो इसके अंदर दिया गया है ये जो चीज़ है ये ज़ीरो से नहीं, सॉरी ज़ीरो के काम चल जाएगा, ज़ीरो से बड़ी होगी तब दिक्कत होगी, ठीक है, ज़ीरो से बड़ी होनी चाहिए परिभाषित, सॉरी ज़ीरो से बड़ी या बराबर हो जाएगा तब पर भी परिभाषित होगा, छोटी हो जाएगी और माइनस में मिल जाएगा तब परिभाषित नहीं होगी। इस वजह से अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ को उधर भेज देंगे तो x ये ग्रेटर देन इक्वल एट आ जाएगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा अपना जो फलन है, फलन का प्रांत क्या होगा, वो हो जाएगा कि आप सभी रियल नंबर लीजिए पर सॉरी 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 यहाँ पे देखो आठ से बड़ा वाला सारे वैल्यू आपको लेने हैं, आठ से बड़ी और बराबर सब चल जाएगा। सो आठ से इनफाइनाइट तक जाएंगे प्लस वाले, लेकिन इनफाइनाइट को नहीं लेंगे, लेकिन आठ और आठ से बड़ी गिनतियाँ लेंगे। तो इसको ऐसे लिखना चाहिए था। तो इसका आंसर देख लेते हैं। चौदह क्या पहले दिखाई दे रहा है कि x related to r such that x is greater than equal eight, वैसे ग्रेटर देन इक्वल तो आ ही गया था, तो यही सेम चीज़ को वो भी लिखते हैं कि x related to are और क्या है कि आठ, x is greater than equal eight, वो तो सेम लिख ही चुके थे, वही सेम चीज़ ये भी है, दोनों चीज़ों में कुछ भी लिख देंगे, सही जवाब होगा हर बार, तत्तेरी की सही चलते हैं। प्रश्न संख्या दूसरा देखते हैं, लिया है एक बटे अंडर रूट, देखो सेकंड नंबर दिया गया है कि एफ एक्स बराबर है एक बटे अंडर रूट चार माइनस एक्स, अच्छी बात है, सही है। अब यहाँ पे ये जो है आपका परिभाषित कब होगा, वही सेम चीज़ लिखेंगे, स्पष्ट है कि फलन एफ एक्स परिभाषित होगा यदि, यदि के बाद यही सेम छापो और यही अंडर रूट वाला छापो। देखो अंडर रूट के अंदर वाली गिनती अगर ऋणात्मक आती है तो अपरिमेय हो जाएगा, तो वास्तविक नहीं हो पाएगा, इसके अलावा सब जगह वास्तविक होगा। तो हम चार माइनस एक्स, ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल ज़ीरो करते हैं और क्या करते हैं, चार को उधर भेज देते हैं, तो ये इधर माइनस एक्स बचेगा और उधर माइनस चार हो जाएगा। और हाँ दोनों तरफ से जब माइनस हटाएंगे तो चिन्ह पलट जाता है, उलट जाता है, ये वाला चिन्ह उधर की ओर मुंह खुलने लगेगा और प्लस चार हो जाएगा, ठीक है, ठीक है।
इसका मतलब क्या है कि जो x की वैल्यू है वो चार से क्या होनी चाहिए, छोटी होनी चाहिए, फिर उसके बराबर भी चलेगी। तो हमारा जो प्रांत है, सॉरी फलन का प्रांत नहीं, प्रांत डायरेक्ट लिख रहे हैं, बाकी पूरा काम वैसे ही चलेगा, ठीक है। प्रांत क्या हो जाएगा भैया, चार लेना है, चार से छोटी लेना है, चार से छोटी यानी माइनस इनफाइनाइट तक जाना है, और यहाँ पे बड़ा वाला ब्रैकेट रहेगा, यहाँ पे छोटा वाला लेना है, क्योंकि माइनस इनफाइनाइट को तो हमको रखते नहीं है, तो बाकी ये चार से छोटा हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो, ओह इधर बड़ा वाला ब्रैकेट नहीं लिया है, गंदा ही लेना है, लेकिन होना चाहिए था, वो मिसप्रिंटिंग है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इक्वल तो मिला ही है, तो चार को तो आपको लेना ही होगा। चलो थर्ड वाला देखते हैं, थर्ड आई ओपन करते हैं, डिस्ट्रक्शन। सो यहाँ पे लिखा है एफ एक्स बराबर एफ एक्स बराबर एक बट्टे under root x plus six. Same वही कर रहे हैं हम करेंगे। स्पष्ट है कि फलन एफ एक्स परिभाषित होगा यदि इतना बराबर जीरो, अंडर रूट के अंदर जो भी मटेरियल दिया जाएगा उसको ग्रेटर देन इक्वल जीरो करना होगा। छः को उधर भेजकर ग्रेटर देन इक्वल माइनस छः हो जाएगा, यानी कि छः से बड़ा माइनस छः से बड़ा होगा और बराबर भी हो जाएगा। तो माइनस छः से बड़ा होने का मतलब क्या है, माइनस छः से प्लस इनफाइनाइट तक जाना, और प्लस इनफाइनाइट को लेना है नहीं है, प्लस को लेना है, तो ये हो जाएगा अपना प्रांत हो जाएगा, प्रांत नहीं तो प्रांत हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। अब इसको मिलाते हैं यहाँ पे भी, तो वो बड़े ब्रैकेट का यूज़ नहीं किया गया, लेकिन होना चाहिए था, ठीक है। चल ये वाला देख लेते हैं, ये वाला तो बहुत मुश्किल लग रहा है, जाने क्यों मुझे, जाने तो कहाँ है, उड़ती हवा में तेरे कदमों के निशान देखे, ढूंढा है फलक पे और मुझको अब वही फिर से करना होगा कि यह स्पष्ट है कि फलन एफ एक्स परिभाषित होगा यानी अंडर रूट के अंदर ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, यानी x minus two greater than equal zero, दो को उधर भेज देंगे तो ग्रेटर देन इक्वल दो हो जाएगा, दो से बड़ा और उसके बराबर भी यहाँ पे लेंगे, ठीक है। तो चार minus x greater than equal zero, देखो भैया चार को उधर भेजेंगे तो minus x greater than equal minus चार हो जाएगा, माइनस माइनस काट देंगे तो एक्स ग्रेटर देन इक्वल चार हो जाएगा, यानी कि सॉरी इसका चिन्ह तो मैंने पलटा ही नहीं, sorry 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 sorry, चार से छोटा या बराबर। सो इसकी वैल्यू कहाँ से चलेगी भैया कि आपके इस प्लस दो से इस प्लस चार के बीच में अटकेगी। तो आपके जो भी रैम प्रांत होगा वो प्रांत ये होगा कि चार दो से क्या होना चाहिए, बड़ा या बराबर होना चाहिए यक्स की वैल्यू।
हाँ सॉरी, हाँ ठीक है, ग्रेटर देन इक्वल चार होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। और रियल मतलब थोड़ा सा इसको दूसरे तरीके से लिखते हैं, जैसे ब्रैकेट में लिखते थे, तो वो आपको लिखना होगा दो और चार, ये वाला ब्रैकेट के साथ। आप इसको यूज़ कर सकते हैं, इसको यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे x related to R, sorry ये फिर से मैं लिखता हूँ, आपको प्रांत बराबर क्या लिखना है कि प्रांत बराबर लिखना है कि ऐसे x related to are और x की वैल्यू क्या है, सॉरी दो से ग्रेटर इक्वल x है और लेस देन इक्वल फोर है, तो ऐसे लिखना है। ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी प्रांत बराबर लिख सकते हैं, दोनों आंसर सही है, ये भी लिख सकते हो ये भी लिख सकते हो, ठीक है। तो ये तो हो गया सारा प्रश्न इसका ख़त्म।
तो प्यारे दोस्तों, अब जो सवाल आपके सामने आ रही है वो तो मुझे खुद भी नहीं आती,
पर फिर भी हम कोशिश करेंगे कि आपको पूरी तरीके से बात को समझा सकें। क्यों? क्योंकि हमको आती है समझाने का तरीका, तो हमें पता ही है। सो एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस नौ बटे एक्स माइनस थ्री। ओके ठीक है, आगे बात को बढ़ाएंगे कि वही वाला पुराना सा काम, आ, क्या था काम वो वाला, हाँ याद आया नकल करने के बाद, कि स्पष्ट है, स्पष्ट है कि फलन फलक तक चल साथ में, फलक एफ एक्स परिभाषित होगा, परिभाषित होगा, होगा यदि यदि ये जो नीचे वाला है, ये जो नीचे वाला है वो ज़ीरो के बराबर ना हो, ज़ीरो के बराबर हो गया तो परिभाषित नहीं होगा, परिभाषित नहीं होगा, ज़ीरो के बराबर नहीं है तीन, ठीक है। तो हमारा प्रांत क्या होगा कि सभी रियल नंबर लिए जाएंगे पर नहीं लिया जाएगा, तीन को माइनस कर देना होगा। और अब हमको इसका परिसर भी ज्ञात करना है, उसके लिए मानना होगा कि y बराबर एक्स स्क्वायर माइनस नौ बटे एक्स प्लस एक्स माइनस तीन है। और मुझे समझ में आता है कि इसका इधर गुणा करके कुछ उखाड़ नहीं पाओगे क्योंकि घाते दो है, उससे अचार नहीं बन पाएगा। लेकिन एक काम कर सकते हैं कि हम इसका गुणनखंड कर सकते हैं, A square minus B square. नहीं दिखाई दे रहा है, लो अब दिखाई दिया।
तो क्या हो जाएगा भैया, इसके बराबर हो जाएगा x plus three x minus three, नीचे x माइनस थ्री है ये कट जाएगा, y बराबर इतना है, y बराबर x प्लस थ्री आ जाएगा। और यहाँ पे अब होगा,
चूंकि अपना x बराबर नहीं था तीन, कहाँ से देखो x बराबर तीन के नहीं था, तो चूंकि x does not equal to z three, इसलिए y नहीं बराबर हो जाएगा, यहाँ पे x का मान तीन रख दो, तीन तीन छः, बराबर नहीं होगा किसके, छः के। कुछ पल्ले पड़ा, यहाँ से हमने तीन को उठाया, यहाँ पे झोंक दिया, तीन और तीन छः हो गए। चूँकि x का मान तीन के बराबर नहीं है इसलिए y का मान छः के बराबर नहीं होगा, तो परिभाषित नहीं होगा, इसलिए हमारा परिसर क्या हो जाएगा, पूरा r होगा, लेकिन क्या नहीं होगा, वो नहीं होगा, छः नहीं होगा। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। तो यह हो गया, तो अगला वाला देख लिया जाएगा, ये वाला देख लिया जाएगा। तेरी आंखों में क्या है, एक छोटा सा सपना, एक बड़ा यूट्यूबर मैं बन जाऊं ना, यही तो एक सपना है। इसका प्रांत लिखने के लिए यही लिखना होगा, स्पष्ट होगा, परिभाषित होंगे यदि कौन सा हर जीरो के बराबर ना हो, तो यहाँ पे हर जीरो के बराबर ना हो, ना हो, तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स बराबर चार धर जाएगा, नहीं है चार के प्रांत मिल जाएगा और वो हो जाएगा, यही चार को घटा दिया जाएगा रियल नंबर्स में से और प्रांत आसानी से मिल जाएगा। अब परिसर खोजने की बारी आ जाएगी
और फिर इसका अब निकालना है परिसर। तो निकाला देखो भैया एफ एक्स बराबर जो दिया गया है यहाँ पे चार माइनस एक्स और एक्स माइनस चार, ऊपर वाले से अगर हम माइनस एक कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन ले लेते हैं तो ये उलट जाएगा क्योंकि एक्स प्लस में हो जाएगा और चार माइनस में, तो एक्स माइनस चार देखने को मिलेगा। नीचे एक्स माइनस चार ऑलरेडी है जो कि पूरा कट जाएगा और एफ एक्स बराबर हमको देखने को क्या मिल जाएगा, माइनस एक, एफ एक्स बराबर माइनस एक देखने को मिल जाएगा। इसका मतलब क्या है, स्पष्ट है कि, ठीक है, स्पष्ट है कि यक्स के सभी मान के लिए, सभी मानों के लिए क्या हो जाएगा भैया, एफ एक्स बराबर माइनस एक, तो हमारा जो परिसर है वो कुछ और ना होकर के केवल माइनस एक रहेगा, हर बार माइनस एक ही मिलेगा, तो ये परिसर हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा। और आखिरी प्रश्न इस वीडियो का आ गया है, तुम्हारी आंखों के सामने अंधेरा क्यों छा रहा है। वैसे मेरे आंखों के आगे अंधेरा छा रहा है, आज तो नहीं छा रहा है, पर हर एक वीडियो में छाता है, क्योंकि मुझे इतनी भयंकर नींद आ रही होती है कि मैं पढ़ाते पढ़ाते सो जाता हूँ। मेरे ज़्यादातर वीडियो का हिस्सा सोते हुए निकल जाता है, मतलब मैं सवाल बता भी रहा होता हूँ और सो भी रहा होता हूँ। क्या खतरनाक टैलेंट है ना। और कई बार उसी में सोते सोते गलतियाँ भी कर देता हूँ और उसके बाद कमेंट आता है, सर दारू पी के पढ़ा रहे थे क्या, जो ये इतनी भयंकर गलती कर दी। अब आगे देखेंगे, इसका प्रांत निकालेंगे। वही स्पष्ट है कि इस पे परिभाषित होगा यदि ये जो नीचे वाला दिया गया है जीरो के बराबर ना हो, ए को भेज देंगे तो बराबर नहीं है, और ए बी को भेज देंगे तो ए बटे बी के बराबर नहीं है, और ऐसे में हमारा प्रांत हो जाएगा। आर माइनस करके कितना, आर में से यही वाला जो बराबर नहीं है घटा लिया जाएगा और ये हमारा प्रांत हो जाएगा। परिसर निकालेंगे इसको तो कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले माना कि y बराबर हम दिल दे चुके तुम्हें सनम हो गया, ठीक है, इतना हो गया। तिरछिया की गुणा करते हैं, इसके अंदर गुणा करते हैं तो क्या हो जाएगा, तो बी एक्स वाई हो जाएगा। इसका जब गुणा होगा तो ए वाई देखने को मिलेगा। ये तो कुछ होगा नहीं, इसे छाप लो, यक्स वाला इधर रखो, वाई वाला उधर भेज दो, क्योंकि हमको यक्स बराबर यहाँ पे लिखना है। यक्स इधर आ गया तो बी एक्स वाई है, ये वाला इधर आया माइनस ए एक्स देखने को मिला, ये बी इधर है, ये वाला इधर गया प्लस ए वाई हो गया। यहाँ से यक्स कॉमन लिया, सॉरी, तो हमको बी वाई माइनस ए देखने को मिला और यहाँ पे बी प्लस ए वाई देखने को मिला और यक्स बराबर मिल गया बी प्लस ए वाई बटे यही वाला चला गया उधर बी वाई माइनस ए। और यहाँ पे ये परिभाषित कब होगा, कब होगा ये परिभाषित, ये परिभाषित स्पष्ट है कि यक्स के वैल्यू परिभाषित होगी यदि ये वाला जो हमको दिखाई दे रहा है बी वाई माइनस ए बराबर नहीं होता है किसके, ज़ीरो के। अगर ये ज़ीरो के बराबर हो गया तो परिभाषित नहीं होगा, लेकिन अगर हो जाता मतलब होगा तो परिभाषित नहीं होगा, अगर नहीं होता है तो परिभाषित होगा। तो यहाँ पे वही सेम चीज़ हमको लिखनी है। इसको ढंग से लिखते हैं कि स्पष्ट है कि, स्पष्ट है कि x परिभाषित होगा, परिभाषित होगा यदि ये वाला ज़ीरो के बराबर ना हो, यानी बी वाई बराबर नहीं है ए और वाई बराबर नहीं है ए बटे बी, इसी पर परिभाषित। ठीक है, क्या है कि अगर y के मान ए बटे बी मिल जाता है तो परिभाषित नहीं होगा, बाकी सभी के लिए परिभाषित होगा। अतः हमारा जो परिसर है वो क्या होगा भैया, परिसर जो है वो आर माइनस यही वाला ए बटे बी को हट, ओ सॉरी ये वाला लिखना है, हटा दीजिए। तो प्रांत और परिसर दोनों ही प्राप्त हो गए। और बस यहीं पे हो जाता है वीडियो ख़त्म, क्योंकि प्रश्नावली हो चुकी है ख़त्म और आंसर सभी आ चुके हैं। अब अगली वाली प्रश्नावली में हमें इन्हीं फलनों का आरेख खींचना सीखना है। बिजली चली गई है, बाय।